Hello friends, welcome to our channel Educhamp live classes. दोस्तों, CTET के जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म है उसका नोटिफिकेशन जारी हो गया है। जो भी कैंडिडेट्स इसके लिए इंतज़ार कर रहे थे CTET के लिए, जैसे इस बार रिजल्ट क्या था फिफ्टीन से सेवनटीन परसेंट ही रिजल्ट आया था, तो जो और या जो अपना स्कोर इम्प्रूव करना चाहते हैं वो भी CTET के एप्लीकेशन फॉर्म का इंतज़ार कर रहे थे। तो जैसे कि हमने इसकी इन्फॉर्मेशन आपको ऑलरेडी बता दी थी कि फरवरी में आपके एप्लीकेशन शुरू हो जाएंगे, तो आपके एप्लीकेशन फॉर्म की जो है कंप्लीट शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है सीबीएसई बोर्ड के द्वारा। तो पाँच फरवरी से जो है आपके एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो गए हैं। C TET dot N I C dot in पर इसकी डिटेल्स जारी कर दी गई है, पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आ चुकी है आपके। जैसे आप लोगों को पता होगा इसका एग्ज़ाम जो है आपका सात जुलाई को होने वाला है। उसके लिए जो आपको आवेदन करने की तिथि बताई गई है वो पाँच फरवरी से पाँच मार्च है। पाँच मार्च तक आप पाँच बजे तक जो है इसके एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं ऑनलाइन। उसके अलावा अगर जो आप ई चालान या डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से जो एप्लीकेशन फ़ीस जो है पे करने की जो डेट है वो है आठ मार्च। उसके जो तीन साढ़े तीन बजे तक आप इसके जो है ई चालान या डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के जरिए आप एप्लीकेशन फ़ीस सबमिट कर सकते हैं। ऑनलाइन करेक्शन करने की जो डेट है वो फोर्टीन मार्च से बीस मार्च तक है, मतलब चौदह मार्च से बीस मार्च तक आप इसके करेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद में आपको जो है करेक्शन करने की डे मतलब कि अलाउ नहीं होगा। Final status of application, check the status of application और particular of candidate who fees received. अगर आपको एप्लीकेशन फॉर्म का जो स्टेटस चेक करना है कि एप्लीकेशन फ़ीस आपकी सबमिट हुई है नहीं हुई, आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ uh, मतलब कि कोई करेक्शन uh, हुआ है या नहीं हुआ, मतलब कि कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर आपको एप्लीकेशन स्टेटस जानना है तो आपकी वो डेट्स होगी पच्चीस मार्च है। पच्चीस मार्च को आप इसका स्टेटस चेक कर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा जो आपका एडमिट कार्ड है वो जून के लास्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा और जो एग्जामिनेशन के सेंटर्स है वो आपके ऑलरेडी ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर जारी कर दिए गए हैं। नाइन्टी सेवन सिटीज़ में एग्ज़ाम होने वाला है, सारे स्टेट्स में जो इसके सेंटर बनाए गए हैं। बीस लैंग्वेजेस के लिए जो है इसमें बीस लैंग्वेजेस में CTET एग्ज़ाम होगा। तो सीबीएसई बोर्ड ने इसकी डिटेल्स जारी कर दी है। एग्ज़ाम आपका सात जुलाई को होने वाला है, ऑफलाइन मोड मतलब O M R based paper है। और रिजल्ट जो है आपका मतलब कि एक महीने के अंदर अंदर, जैसे इस बार भी रिकॉर्ड जो रिकॉर्ड टाइम में इन सीबीएसई बोर्ड ने CTET का रिजल्ट जारी किया था, एक महीने के अंदर अंदर पच्चीस दिन में आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया था सीबीएसई बोर्ड के द्वारा। तो यही टारगेट अब रहेगा कि एक महीने के बीच बीच में आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाए, मतलब कि जुलाई, जैसे सात जुलाई को है तो अगस्त के फर्स्ट वीक तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा या जुलाई के लास्ट वीक में आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में जो है आपके आपको जो इसमें ये भी इन्फॉर्मेशन बताई गई है, जब आप, आप एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड करेंगे और एग्ज़ाम देने जाएं तो आप अपना एक आईडी प्रूफ लेके जाएंगे, ये भी इसका इन्फॉर्मेशन इसमें दी गई है। इन जो इसकी Important Dates है उसी में इसकी डिटेल बताई गई कि जब आप एग्ज़ाम देने जाएँ तो PAN card, Aadhaar card, passport, ration card, voter ID card, driving licence या जो आपके पास अगर आईडी कार्ड है जो कि आपके स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट से जो वेरीफाइड है तो वो आप ले जा सकते हैं, जिसमें आपकी फ़ोटो होनी चाहिए, ठीक है। उसके अलावा आपको इसमें और कोई मतलब चीज़ें अलाउ नहीं होगी, रफ वर्क के लिए ऐसा कुछ भी अलाउ नहीं होगा। और आपके जो करेक्शंस की डेट है वो आप चौदह मार्च से बीस मार्च कर सक के बीच में कर सकते हैं। उसके अलावा आपकी पेपर फर्स्ट और सेकंड की टाइमिंग और पूरी कंप्लीट टाइम शेड्यूल जो है जारी किया गया है बोर्ड के द्वारा, वो है एंट्री जो है फर्स्ट पेपर के लिए आठ, मतलब कि पेपर फर्स्ट आपका साढ़े नौ से बारह बजे होगा, फर्स्ट पारी में होगा। सेकंड पेपर आपका जो है दो से साढ़े चार बजे तक होगा। तो जैसे ही आपका पेपर फर्स्ट है वो पेपर फर्स्ट की रिपोर्टिंग टाइम है आठ बजे, आठ बजे से आपके जो है एंट्री स्टार्ट हो जाएगी। साढ़ ये ये जो सवा नौ बजे तक आपकी जो एंट्री चलेगी, उसके बाद में आपके लास्ट एंट्री जो साढ़े नौ बजे तक होगी और साढ़े नौ बजे से आपका एग्ज़ाम जो है शुरू हो जाएगा। मतलब नौ पच्चीस से ही आपको बुकलेट दे दी जाएगी। जो लास्ट टाइमिंग है अगर वो लेट होता है तो साढ़े नौ बजे तक ही एंट्री है, उसके बाद में एंट्री नहीं दी जाएगी। पेपर सेकंड के लिए साढ़े बारह बजे से जैसे इसका फर्स्ट ख़त्म होगा बारह बजे और उसके बाद में साढ़े बारह बजे से रिपोर्टिंग टाइम है जो कि आपका वन फोर्टी फाइव तक रहेगा। उस वन फोर्टी फाइव पे आपको बुकलेट दे दी जाएगी और जो एम आर सीट वगैरह है वो दे दी जाएगी। और एक पच्चीस, एक पचपन पे जो है आपका लास्ट रिपोर्टिंग टाइम होगा और जो आंसर बुकलेट आपको दे दी जाएगी। दो बजे तक आपकी जो लास्ट रिपोर्टिंग है वो दो बजे है, मतलब एक पचपन पाँच मिनट के अंदर अंदर अगर आप एंट्री कर सकते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज उसके बाद में रिपोर्टिंग आपको नहीं देने, मतलब नहीं अलाउ करेंगे। और उसके बाद में आपका दो बजे से पेपर शुरू हो जाएगा, साढ़े बजे चार बजे तक इसका पेपर चलने वाला है। सात जुलाई को आपका पेपर है। ये ऑफलाइन है, इसमें नेगेटिव मार्किंग होने वाली है। इसका syllabus, exam pattern, preparation tips और क्लासेस तो चली रही है Educhamp लाइव क्लासेस पे। उसके अलावा एप्लीकेशन का प्रोसेस ऑलरेडी जो ऑफिशियल वेबसाइट पे, पे है, लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुआ, लेकिन इसकी डिटेल हमने आपको जो है प्रोवाइड करवा दी है। और जैसे लिंक एक्टिवेट होता है उसकी इन्फॉर्मेशन भी आप तक जल्द से जल्द पहुँच जाएगी। उसके जो बुक्स कौन कौन सी आपको रेडी करनी है तो वो बुक्स की लिस्ट भी आपको Educhamp लाइव क्लासेस में मिल जाएगी, तो वो जाके आप ज़रूर देखें। क्लासेस रेगुलर चल रही है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, child pedal child development pedagogy की, मैथ्स की सारी क्लासेस जो आपकी चल रही है तो वो आप ज़रूर फॉलो करें। जो भी कैंडिडेट्स के लिए अप्लाई करना चाहते, मतलब कर रहे हैं, जो अपेयर होना चाहते हैं, तो अभी से अपनी तैयारी में लग जाइए। प्रिपरेशन टिप्स भी हमने आपको इस पर Educhamp लाइव क्लासेस प्रोवाइड करवा दी। इसके अलावा जो है अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट्स के जरिए पूछ सकते हैं। All the best, thank you, good bye, take care.